कल हमने किया था कि टेबल में किस तरीके से Formulas को लगा सकते हैं। अब हम मज़ीद Formulas की तरफ आगे चलते हैं। ये मैंने एक टेबल बनाया है ताकि आपको पता लगे कि हर सेल का एक नाम होता है। टेबल के अंदर हर सेल का एक एड्रेस होता है, एक नाम होता है, ठीक है। जो पहला वाला सेल होता है टेबल का वो ए वन होता है। अब ये ए वन क्या है? जो ये पहला वाला कॉलम है ना, ये कॉलम होता है ए, जो दूसरा कॉलम है ये होता है बी, और तीसरा कॉलम है ये होता है सी, ठीक है। ए बी सी कॉलम का नाम होता है। कॉलम का नाम हमेशा अल्फ़ाबेट से होता है, ए बी सी। फिर उसके बाद रोज होती हैं। रो का नाम, पहली का नाम होता है वन, दूसरी का नाम होता है टू, तीसरी का नाम थ्री और चौथी का नाम फोर। तो कॉलम का जो नेम होता है, कॉलम नेम, वो शुरू होता है ए से, B C and so on. और जो रो होती है आपकी, रो नेम, उसका होता है जी वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो इस तरीके से एड्रेस बन जाते हैं। अब यहाँ पे जो पहला वाला सेल है हमारे पास, ये वाला जहाँ पे मैंने अभी सिलेक्शन बनाई है, ये कौन से वाले कॉलम में मौजूद है? ये वाला सेल ये कॉलम ए में मौजूद है, ऐसा ही है। और रो कौन सी है? वन। तो इसका नाम होगा ए वन, यानी कि ए कॉलम है और रो वन है, तो ए वन। उसके बाद दूसरे वाले ये सेल को देखते हैं, ये वाला कॉलम तो ए है लेकिन रो कौन सी है? टू, इसलिए इस वाले सेल का नाम क्या होगा? ए टू। इसी तरह इससे नीचे आ जाएं, ये वाला जो हमारे पास सेल है ये किस कॉलम में मौजूद है? ए कॉलम में मौजूद है। और कौन सी वाली रो है? तीसरी, तो इसका नाम होगा ए थ्री। इसी तरह यहाँ पे आ जाएं, ये जो ये लिखा हुआ है बी थ्री, ये हमारे पास कॉलम जो है ये बी वाला कॉलम है और थर्ड रो है, इसलिए इसका नाम होगा बी थ्री। तो ये बात समझ आ गई किस तरीके से सेल का नाम, सेल का एड्रेस हम बना सकते हैं खुद से देख के। तो सेल का जो नाम होता है उसको सेल रेफरेंस भी बोलते हैं। ये जब बी वन ए वन ये सेल का नाम है ना, इसको हम सेल रेफरेंस भी बोल सकते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये क्यों हमने किए रेफरेंसेस वगैरह? इसलिए किए हैं ताकि इनकी मदद से हम आसानी से एक Formulas भी लगा सकते हैं अपने टेबल के अंदर। अब मैं कोई भी टेबल को इंसर्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे इंसर्ट टेबल में जाता हूँ और यहाँ पे एक छोटा सा टेबल बना देता हूँ, ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे मैंने इतना टेबल बना दिया, ये यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेम, उसके बाद लिखता हूँ इंग्लिश और उसके बाद लिखता हूँ मैथ्स, और आगे एक और कॉलम बनाते हैं जिसके अंदर हम इसका टोटल करेंगे, ठीक है। पहला हम कहते हैं कि है अहमद, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं अहमद। अहमद के इंग्लिश में आए हैं जी एटी लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं एटी और मैथ्स में लिखते हैं फिफ्टी, फिर एक और यहाँ पे लिख देते हैं मुबीन और यहाँ पे लिखते हैं सेवेंटी और यहाँ पे लिखते हैं सिक्सटी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एक छोटा सा टेबल बना लिया। मैं इसका थोड़ा सा स्टाइल चेंज कर देता हूँ, ठीक है, स्टाइल थोड़ा सा मैं बदल रहा हूँ इसका, ये वाला स्टाइल रख देते हैं जी। अब यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है जिसमें बच्चों के कुछ नाम लिखे हुए हैं और उनके मार्क्स लिखे हुए हैं। अब मैं इनका टोटल करना चाह रहा हूँ। कल मैंने बताया था फॉर्मूला लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ रहा था। आप पहले तो फॉर्मूला की ब्रैकेट लगाते थे, Field Codes इंसर्ट करते थे, कंट्रोल एफ नाइन दबाते थे। जैसे ही कंट्रोल एफ नाइन दबाते थे यहाँ पे ब्रैकेट इंसर्ट हो जाती थी ऑटोमेटिकली, और फिर हम इक्वल्स टू लिखते थे क्योंकि हर फार्मूला इक्वल से स्टार्ट होता है, और उसके बाद लिखते थे S U M sum equals to sum, और उसके बाद ब्रैकेट को ओपन करते थे और उसमें लिखते थे लेफ्ट, और फिर ब्रैकेट को बंद कर देते थे। ऐसा ही था ना, इक्वल टू सम और उसके बाद लेफ्ट, यानी कि लेफ्ट में जितने नंबर मौजूद हैं, लेफ्ट पे कौन कौन से नंबर मौजूद हैं, एटी और फिफ्टी, ये सारे क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं, सम लेफ्ट। और यहाँ पे फिर आपने एफ नाइन दबाना था तो ये वन थर्टी इसका आंसर आ गया था, ठीक है। इसी तरह हम यहाँ पे नीचे आते हैं, मैं कंट्रोल एफ नाइन दबाता हूँ, कंट्रोल एफ नाइन दबाने से यहाँ पे ब्रैकेट इंसर्ट हो जाएगी, उसके बाद इक्वल्स टू लिखूंगा, फिर लिखूंगा S U M sum. Sum करने का मतलब होता है प्लस कर दो, ऐड कर दो, फिर ब्रैकेट ऑन करूंगा और उसके बाद लिख दूंगा लेफ्ट, और उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज कर दूंगा, ठीक है। फिर उसके बाद एफ नाइन दबाऊंगा, एफ नाइन से अपडेट हो जाएगा, तो एफ नाइन दबाया तो देखें इन दोनों का सम जो है वो वन थर्टी और वन थर्टी है। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर मैं किसी भी सेल के अंदर कोई चेंजिंग करता हूँ, जैसे कि यहाँ पे एटी लिखा था, मैं यहाँ पे लिखता हूँ नाइन्टी और यहाँ पे लिखता हूँ फोर्टी। अब देखिए आगे क्या जो सम था लिखा हुआ वो चेंज हुआ, वो नहीं हुआ चेंज, ठीक है। इसी तरह मैं अगर नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे सिक्सटी और यहाँ पे लिख देता हूँ फिफ्टी, क्या आगे लिखा हुआ नंबर चेंज हुआ? नहीं हुआ। आपको क्या करना पड़ेगा अपडेट करने के लिए, आपने यहाँ पे माउस रखना है इसके ऊपर, मतलब क्लिक करना है एक बार और फिर एफ नाइन दबा देना है, एफ नाइन से ये अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखें अपडेट हो गया, तो ये वन थर्टी आया इसका आंसर और इस वाले का एक सौ दस हो गया, पहले एक सौ तीस था। तो आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जब भी MS Word के अंदर आप Formulas लगाएंगे तो आपको अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। कल भी अपडेट की शॉर्ट की लिखवाई थी, अपडेट Field Codes की, आज मैं दोबारा लिखता हूँ, एफ नाइन से अपडेट Field Codes होते हैं, ठीक है। और इंसर्ट Field Codes किससे होता है जी, कंट्रोल एफ नाइन से।
ठीक है, और शो Field Codes होता है ऑल्ट एफ नाइन से, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज हैं, अगर तो आपने Formulas के थ्रू काम करना है तो ये तीन शॉर्ट कीज आपको याद होनी चाहिए, इन्हीं के थ्रू आप काम कर सकते हैं Formulas और Functions का। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि इस टेबल के अंदर थोड़ी सी चेंजिंग करता हूँ। मैंने यहाँ पे मिटा दिया, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंट्रोल एफ नाइन दबाया, फॉर्मूला की ब्रैकेट आ गई मेरे पास। इसमें मैंने फॉर्मूला लिखना है, मैंने लिखना है equals to S U M sum bracket open L E F T left और फिर ब्रैकेट क्लोज, ठीक हो गया ना। इक्वल टू सम लेफ्ट, ये लेफ्ट में जितने नंबर हैं उनका सम हो जाए। और उसके बाद मैं दबाऊंगा एफ नाइन, एफ नाइन जैसे ही दबाऊंगा तो यहाँ पे लिखा आ जाएगा 130। अब मैं क्या करूंगा, दोबारा मुझे नीचे लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये भी इक्वल्स टू सम लेफ्ट है, यहाँ पे भी इक्वल टू सम लेफ्ट का फॉर्मूला लगेगा। तो मैं ऊपर वाले को कंट्रोल सी कर लूंगा और नीचे आके क्या कर लूंगा, कंट्रोल we. तो ये कॉपी पेस्ट हो गया। अब पेस्ट करने से आप देख रहे हैं 130 ही नीचे आ गया, तो मुझे इसको अपडेट करना पड़ेगा। मैं इसके अंदर क्लिक कहीं भी करके एफ नाइन दबाऊंगा तो ये अपडेट हो जाएगा। अब देखें अपडेट हो गया, 110 लिखा हुआ आ गया। अब हम दूसरा तरीके से भी Formulas लगा सकते हैं, वो अभी हम देखते हैं कैसे। जैसे कि माइनस करना हो, मल्टीप्लाई करना हो, डिवाइड करना हो, तो वो हम कैसे करेंगे। ये तो एक तरीका था सम अगर करना हो आपने। अब यहाँ पे मैंने आपको एक चीज सिखाई थी ऊपर कि यहाँ पे कुछ सेल के नाम होते हैं, ये जो सेल के रेफरेंस होते हैं, इस सेल का नाम क्या है, ए वन है, इसका सेल का नाम क्या है, बी वन है। इसी तरह नीचे वाले टेबल में आ जाते हैं। ये वाला जो सेल है पहला वाला जिसके अंदर लिखा है नेम, ये कोई बच्चा बता सकता है इसका क्या नाम है इस वाले सेल का?
A one sir.
जी वेरी गुड, ए वन है इसका नाम। अच्छा ये जो जहाँ पे लिखा हुआ है 90, इसका क्या नाम हो सकता है इस सेल का?
B two.
B two.
इस सेल का नाम है, बिल्कुल इस सेल का नाम है बी टू। और जहाँ पे लिखा हुआ है 40, ये क्या है?
C two.
C two, very good. अच्छा अब हम ना इनका नाम इस्तेमाल करके भी Formulas को लगा सकते हैं। कैसे? मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगाना चाह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ ये दोनों जो नंबर हैं ये प्लस हो जाएं, लेकिन इस बार मैंने सम लेफ्ट का इस्तेमाल नहीं करना, मैंने खुद से एक फॉर्मूला क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैंने एक बार क्लिक करना है इस सेल के अंदर जहाँ पे आपने काम करना है, फिर आपने ब्रैकेट इंसर्ट करनी है Field Codes की कंट्रोल एफ नाइन से, कंट्रोल एफ नाइन दबाते हैं और यहाँ पे ब्रैकेट्स आ गई। उसके बाद आपने लिखना है इक्वल्स टू, इक्वल्स टू ये जहाँ पे 90 लिखा हुआ है इस सेल का आपने क्या नाम बताया था, बी टू, तो आपने लिखना है इक्वल्स टू बी टू, ठीक हो गया, बीच में प्लस का साइन डाल दें। और यहाँ पे जो 40 लिखा हुआ है इस सेल का क्या नाम है, इसका नाम होगा सी टू, तो बी टू प्लस सी टू आपने ऐसे करके लिख देना है। ये तरीकेकार होता है अपना फॉर्मूला लिखने का। बी टू का मतलब है 90 और सी टू का मतलब है 40, तो जहां पे वो बी टू के अंदर जो भी कुछ लिखा होगा वो उसको जमा कर देगा सी टू से, ठीक है, बी टू को वो सी टू से प्लस कर देगा। और उसके बाद आपने फिर दबाना है अपडेट Field Codes के लिए F9। तो F9 दबाते हैं और देखते हैं क्या हमारा काम हुआ। बिल्कुल हमारा काम हो गया, तो 130 इसका आंसर आ गया, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे बात एक ये है कि मैं इसको कॉपी पेस्ट नहीं करूंगा नीचे, क्योंकि अगर मैंने इसको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर दिया तो फॉर्मूला तो है B two plus C two, लेकिन नीचे वाले के लिए मुझे चाहिए B three plus C three, तो मुझे यहाँ पे फॉर्मूला दोबारा लगाना पड़ेगा। इस वाले जो दो सेल्स को मैं अगर प्लस करना चाह रहा हूँ 60 और 50 को, तो मैं यहाँ पे आऊँगा, सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना कर्सर रखूंगा, फिर उसके बाद Field Codes की ब्रैकेट इंसर्ट होगी कंट्रोल F9 से। कंट्रोल F9 दबाया, ब्रैकेट इंसर्ट कर दी गई है। और उसके बाद फिर मैंने लिखा इक्वल्स टू, क्योंकि हर फॉर्मूला के शुरू में इक्वल्स टू आता है। फिर इस सेल का नाम मैंने लिखना है, इस सेल का रेफरेंस मैंने लिखना है। इस सेल का रेफरेंस क्या है, ये दूसरे कॉलम में मौजूद है, इसका मतलब ये कॉलम नंबर बी है, और तीसरी रो में मौजूद है तो ये थ्री रो है, तो इसका आएगा बी थ्री, ठीक हो गया। बीच में फिर प्लस, और फिर ये जो 50 लिखा हुआ है ये सी थ्री है, तो यहाँ पे B three plus C three, तो ये मैंने एक फॉर्मूला बना लिया, ठीक है। और उसके बाद लास्ट स्टेप में मैं F9 दबा के इसको अपडेट करूंगा, तो यहाँ पे ये आंसर आ गया। 60 प्लस 50 क्या होता है, 110 होता है, 110 होता है। अब मुझे यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ दिखाई नहीं दे रहा। देखें ये जो 130 लिखा हुआ है ये किसी एक फॉर्मूले से लिखा आया, मैं Formulas को देखना चाह रहा हूँ, तो मैं शो करवा दूंगा Field Codes को आल्ट F9 दबा के। आल्ट F9 से Field कोड शो होते हैं, तो मैं आल्ट F9 दबाता हूँ। जैसे ही आल्ट F9 दबाऊंगा तो आप देख रहे हैं वहां पे Formulas नजर आना शुरू हो गए। यहाँ पे अभी वैल्यू लिखी नजर आ रही है। मैं चाहता हूँ मुझे Formulas देखने हैं कि मैंने कौन से Formulas लगाए हैं, तो मैं तब इस्तेमाल करूंगा आल्ट F9 का। तो मैं आल्ट F9 दबाता हूँ, तो अब देखें फॉर्मूला जहां जहां भी Formulas लगे होंगे वो सारे फॉर्मूला शो होना शुरू हो जाएंगे। फिर दोबारा आल्ट F9 दबाऊंगा तो फिर Formulas मेरे से हाइड हो जाएंगे। एक दफ़ा मुझे वैल्यू नज़र आएगी, नेक्स्ट टाइम आल्ट F9 दबाऊंगा तो फिर मुझे Formulas नज़र आएंगे और कभी वैल्यू नज़र आएगी, ठीक है। तो ये शो Field Codes होते हैं, आप इसको देख के फॉर्मूला देख सकते हैं और उसमें कोई चेंजिंग कर सकते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है एक गलती करते हैं बच्चे, वो ये करते हैं वो आल्ट F9 दबा देते हैं, उनको Field Codes नज़र आने लगते हैं, फिर वो भूल जाते हैं, फिर वो कहते हैं सर जी यहाँ पे देखें वो लिखा हुआ नहीं आ रहा, फॉर्मूला नहीं लग रहा सही, तो आपको आल्ट F9 दोबारा दबाना पड़ेगा ताकि आपको वैल्यू नज़र आए, ठीक है। तो ये दो चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। फॉर्मूला से काम जब भी आपने करना है तो इन तीन शॉर्ट कीज़ का आपको पता लगना चाहिए, अपडेट कैसे होता है, ब्रैकेट कैसे इंसर्ट होती है, यानी कि Field Codes कैसे इंसर्ट होते हैं और शो कैसे होते हैं Field Codes. ठीक हो गया बेटा, कि हमारे पास कुछ नंबर्स हैं यहाँ पे, ठीक है, जैसे कि 40 20। मैं चाहता हूँ जहाँ जहाँ पे एक्शन लिखा हुआ है यहाँ पे दोनों माइनस हो जाए नंबर, यानी कि 40 में से 20 माइनस हो जाए। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो जिस सेल के अंदर आपने काम करना है उसके अंदर अपना कर्सर रखना है। स्टेप नंबर वन हमारा ये क्लियर हो गया। सेकंड स्टेप हमारा ये होगा, हमने कंट्रोल एफ नाइन दबाना है ताकि ब्रैकेट्स इंसर्ट हो जाएं Formulas की। आप ब्रैकेट में ही लगा सकते हैं Formulas, आप ब्रैकेट के बगैर अगर लिखेंगे ना इक्वल्स टू ये इक्वल्स टू वो, तब कुछ नहीं होता, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि इस वैल्यू में से, यानी कि पहली वैल्यू में से दूसरी वैल्यू माइनस हो जाए, तो आपने सबसे पहले तो लिखना है इक्वल्स टू, जो कि कानून के हिसाब से इक्वल्स शुरू में लिखते ही लिखते हैं। अब मैं चाहता हूँ ये जो 40 लिखा हुआ है इस सेल का रेफरेंस क्या है, नाम क्या है, क्योंकि ये ए कॉलम के अंदर मौजूद है और रो नंबर टू है, तो है ये ए टू, तो ये ए टू है, तो मैं इक्वल्स टू ए टू, ठीक है, बीच में आप माइनस का साइन डालूंगा क्योंकि मैं माइनस करना चाह रहा हूँ आप उसको। उसके बाद अब देखते हैं ये जो ट्वेंटी लिखा हुआ है इस सेल का नाम क्या है, इस सेल का रेफरेंस क्या है, ये है जी कॉलम बी और रो नंबर टू, तो ये है बी टू, तो मैंने लिखा equals to A two minus B two. A two क्या है हमारे पास फोर्टी और बी टू क्या है ट्वेंटी, तो ए टू में से बी टू जब माइनस होगा तो फोर्टी में से ट्वेंटी माइनस हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद लास्ट स्टेप में मैंने दबाना है यहाँ पे एफ नाइन। एफ नाइन जब भी आपने दबाना है तो इसके अंदर कहीं भी कर्सर रखना है जहाँ पे आपका फॉर्मूला होगा, ठीक है, लगा हुआ, और एफ नाइन दबाएंगे तो आंसर आ गया ट्वेंटी। अच्छा, इसके बाद जी यहाँ पे चलते हैं, अब नीचे वाले सेल में आ जाए। अब मैं चाहता हूँ ये वाले दो सेल जो हैं फिफ्टी और फोर्टी ये आपस में हो जाए मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो उसके लिए स्टेप नंबर वन ये है कि मैंने इस सेल के अंदर अपना कर्सर रखा, उसके बाद मैंने दबाया कंट्रोल एफ नाइन जो कि ब्रैकेट इंसर्ट हो गई है स्टेप नंबर टू पे। तीसरे स्टेप में मैंने लिखना इक्वल्स टू। चौथे स्टेप में मैंने यहाँ पे इसका पता करना है इस सेल का रेफरेंस क्या है, यानी कि एड्रेस क्या है, इस सेल का नाम क्या है, क्योंकि ये ए कॉलम के अंदर है तो
सर जी ब्रैकेट के बगैर भी लिख सकते हैं।
नहीं बेटा ब्रैकेट के बगैर नहीं लिख सकते, ये रूल होता है, ठीक है, कानून के हिसाब से लिखना है, अपने ब्रैकेट सबसे पहले लाजमी इंसर्ट करनी। तो हमने पहले तो सबसे पहले ब्रैकेट इंसर्ट की, फिर इक्वल्स टू लिखा। अब हमने पता लगाना है ये जो है इसका नाम क्या है इस सेल का, ये ए कॉलम के अंदर मौजूद है, ठीक है, तो यहाँ पे पहले लिख देते हैं ए, कौन सी रो में मौजूद है, तीसरी रो में मौजूद है, तो यहाँ पे आएगा ए थ्री। फिर बीच में हमने मल्टीप्लाई करना है तो स्टेरिस्क का साइन बीच में आएगा जिसको स्टार बोलते हैं।
ठीक है। और इसके बाद दो हमारे पास ये 40 है, ये कौन से कॉलम में मौजूद है, ये बी कॉलम में मौजूद है, तो यहाँ पे लिखेंगे बी, और ये कौन सी रो है 3, तो यहाँ पे लिखेंगे 3 equals to A three multiply B three, दोनों को मल्टीप्लाई करना चाह रहा हूँ तो ए थ्री है 50 और बी थ्री है 40। तो अब आपने लास्ट स्टेप में दबाना है एफ नाइन, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे और 2000 जो है इसका आंसर आ गया। ठीक हो गया, आंसर आ गया। अच्छा, यहाँ पे नीचे चलते हैं, हमारे पास लिखा हुआ 80 और एक सेल में लिखा है 2। मैं चाहता हूँ 80 जो है वो 2 से डिवाइड हो जाए, तकसीम हो जाए। तो आपने क्या करना है, स्टेप नंबर 1 में सबसे पहले तो यहाँ पे अपना रखना है कर्सर, उसके बाद आपने कंट्रोल एफ नाइन दबाना है, फॉर्मूला की ब्रैकेट आ जाएगी। फिर उसके बाद लिखना है इक्वल्स टू, फिर सेल का एड्रेस आपने लिखना है, इस सेल का नाम क्या है, ये होगा ए, और कौन सी रो है 1 2 3 4, तो ए फोर, और उसके बाद डिवाइड करेंगे। डिवाइड का साइन ये होता है इस तरीके से स्लैश, ये डिवीजन का साइन होता है, और इसके बाद मैंने ये 2 से डिवाइड करना है, तो ये हमारे पास कॉलम नंबर बी है और इसके बाद रो नंबर 4 है, equals to A four divided by B four, और उसके बाद एफ नाइन दबाता हूँ तो 40 आंसर आ गया। 80 दो पे जब तकसीम होता है तो 40 उसका आंसर आ जाता है।